दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने CIBIL score को गारंटीड कैसे बढ़ा सकते हो। अगर आपका CIBIL score अच्छा नहीं है तो किसी भी बैंक से, फाइनेंशियल संस्था से आपको लोन लेने में या फिर credit card लेने में आपको समस्या हो सकती है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप अपने CIBIL score को सबसे पहले सही करें, उसके बाद ही आपको लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए। यहाँ पर मैं आपको 10 तरीके बताने वाला हूँ जिससे कि आप अपने CIBIL score को बहुत अच्छा बना सकते हो और बहुत सारे ऐसे रीजन भी बताऊंगा, कारण बनाऊंगा जिसके चलते आपका CIBIL score ख़राब हो जाता है। अगर आपका CIBIL score 750 से कम होता है तो किसी भी बैंक से लोन लेने में, credit card लेने में आपको समस्या होगी। तो सबसे पहला पॉइंट है कि जब भी आप कहीं से भी लोन लेते हैं तो उसको समय पर भुगतान कीजिए, या फिर आपका कोई ईएमआई कट रहा है तो उसको जो है समय से आपको देना चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं कर, करते हो तो आपके CIBIL score पर बहुत इसका गंदा प्रभाव पड़ता है और आपका स्कोर कम होता है। कभी-कभी, ये मैं दूसरा पॉइंट बता रहा हूँ, कभी-कभी आपका सिविल रिकॉर्ड जो है बहुत अच्छा होता है, आपने कोई भी लोन लिया है एग्जाम्पल के तौर पर, उसको आपने समय पर भुगतान कर दिया है, आपकी तरफ से कोई गलती नहीं है, लेकिन कंपनी या फिर प्रशा-, प्रशासनिक कारणों के चलते जो है आपका लोन अमाउंट जो है, लोन अकाउंट जो है अभी भी एक्टिव दिख रहा है, तो इसमें आपकी गलती नहीं है, लेकिन उसके चलते आपका जो है CIBIL score गंदा हो जाता है। इसलिए ज़रूरी है कि जो भी लोन, अ, का आप पेमेंट कर दिए हो तो उसको आप चेक करें कि वो अभी तक क्लोज हुआ है या नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो जल्द से जल्द उसको क्लोज करवाइए ताकि आपका CIBIL score और भी अच्छा बन सके। देखिए, तीसरा पॉइंट बता रहा हूँ, आप credit card लेते हो, पर्सनल लोन लेते हो, ऑटो लोन लेते हो, होम लोन लेते हो, तो लोन दो तरह से होता है, एक आपका सिक्योर्ड लोन, एक आपका अनसिक्योर्ड लोन। तो आपको सिक्योर्ड लोन और अनसिक्योर्ड लोन लेने के क्रम में बैलेंस बना के रखना होता है। अगर आप, अ, सिक्योर्ड लोन लेते हो तो बैंक्स और जो ब्यूरो कंपनीज होती हैं जो आपका CIBIL score बनाती हैं, वो लोगों को लगता है कि आप ज़्यादा विश्वास करने लायक हो क्योंकि आपने सिक्योर्ड लोन लिया है। ठीक है, अगर आप सिक्योर्ड लोन की तुलना में अनसिक्योर्ड लोन ज़्यादा लेते हो तो आपको कोशिश ये करना चाहिए कि सबसे पहले अनसिक्योर्ड जो लोन होते हैं उसका भुगतान पहले कीजिए ताकि दोनों में बैलेंस बना रहे, आपका CIBIL score जो है इससे अच्छा होगा। आप अगर credit card इस्तेमाल कर रहे हैं तो जो भी आपका बकाया राशि है बिल्कुल उसको समय पर आपको चुकाना चाहिए और इससे जो है आपका CIBIL score अच्छा बना रहेगा। तो ये आपका चौथा पॉइंट है। पांचवा पॉइंट है कि आपको ज्वाइंट अकाउंट होल्डर या फिर किसी भी लोन का गारंटर बनने से बचना चाहिए। मान लीजिए कोई लोन ले रहा है, आप उसका गारंटर बन गए हो, समय पर वो वो लोन नहीं चुका पाता है, तो आपके CIBIL score पर इसका गंदा प्रभाव पड़ेगा, आपका स्कोर कम होगा। वैसे ही अगर आपका ज्वाइंट बैंक अकाउंट बना हुआ है तो जो दूसरा पार्टी है उसके एक्टिविटी से भी जो है आपका CIBIL score ख़राब हो सकता है, उसके गंदे एक्टिविटी से। तो ज्वाइंट अकाउंट होल्डर या फिर किसी लोन का गारंटर बनने से बचना चाहिए। छठा पॉइंट है कि हमेशा आपको सुरक्षित कार्ड को ही इस्तेमाल करना चाहिए। मतलब कि फिक्स डिपॉजिट के तुलना में आपका credit card ज़्यादा अच्छा होता है, ठीक है। और इस तरह के सिक्योर्ड credit card का ही इस्तेमाल आपको करने से CIBIL score अच्छा बनता है। सातवां पॉइंट है कि एक ही समय पर बहुत सारे लोन मत लीजिए, एक बार में एक ही लोन लीजिए, उसका भुगतान कीजिए, भुगतान कंप्लीट हो गया, लोन क्लोज हो गया, फिर दूसरा लोन लीजिए। एक ही बार पर बहुत सारा लोन लोगे तो ऐसा मतलब समझा जाता है कि भाई यह व्यक्ति को लोन को चुकाने में जो है समस्या हो सकती है, तो उससे भी जो है आपका CIBIL score ख़राब होगा। तो एक लीजिए, चुकाइए, फिर दूसरा लीजिए। आठवां पॉइंट है कि अगर आप credit card का इस्तेमाल कर रहे हो तो जो भी आपका credit card का लिमिट बैंक ने दिया है उसका पूरा का पूरा मंथली इस्तेमाल मत कीजिए, उसका केवल तीस परसेंट का ही उपयोग कीजिए। एग्जाम्पल के तौर पर अगर एक लाख का लिमिट बना हुआ है credit card का, तो हर महीने में तीस हज़ार तक ही इस्तेमाल कीजिए। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि हर महीने में आपको इस्तेमाल करना ही है, लेकिन जब इस्तेमाल करना है तो कोशिश कीजिए कि तीस हज़ार तक ही करें। इससे भी जो है आपका CIBIL score अच्छा होता है, अच्छा बनता है। अगर आप तीस परसेंट से ज़्यादा कर रहे हो खर्चा हर महीने में, तो इससे यही प्रतीत होता है कि आप बिना सोचे समझे ही हर महीने खर्च करते हो, तो ये CIBIL score पर जो है ना एक गंदा प्रभाव डालता है। नौवां पॉइंट है कि आप जब भी लोन लेते हैं तो उसको चुकाने के लिए लंबी अवधि, लंबा समय वाला प्लान चूज कीजिए, ठीक है। इससे जो है आपका ई एम आई जो है कम होगा, आप आसानी से अपने सभी भुगतान को कर पाओगे और आपका जो है लोन डिफ़ॉल्टर होने का भी जो है आपको लोन डिफ़ॉल्टर भी आप नहीं बनोगे, जिससे कि आपका CIBIL score अच्छा बना रहेगा और भी अच्छा होगा। इसके बाद दसवां पॉइंट है कि अपना क्रेडिट लिमिट जो है आपको बढ़ाना चाहिए। अगर आप credit card इस्तेमाल कर रहे हो तो बहुत बार बैंक से आपको ऑफर मिलता है कि हम आपके credit card के लिमिट को बढ़ा रहे हैं, तो उसको मना मत कीजिए।
Credit card का लिमिट तो बढ़वा लीजिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप हर महीने में अपना खर्चा को बढ़ा दीजिए। अपना खर्चा को मैनेज कीजिए, लिमिट को बढ़ने दीजिए, उससे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अपना खर्चा मैनेज कीजिए, समय पर अपना credit card का भुगतान कीजिए, आपका CIBIL score बहुत अच्छा हो जाएगा। ये सारे तरीके हैं। और एक चीज़ जान लीजिए कि आम तौर पर जो है credit score, CIBIL score अच्छा होने में चार महीने से तेरह महीने का समय लगता है। कोई जादू नहीं है कि घुमा दिए और तुरंत ठीक हो गया, ऐसा नहीं है, ठीक है ना। तो समय लगता है कोई भी चीज़ में। और बहुत सारे कंपनियां भी जो हैं बोलते हैं कि हम आपका तुरंत credit score, CIBIL score अच्छा कर देंगे, तो वैसे फ्रॉड लोगों से बचिए, ऐसा कुछ नहीं है, आपका पैसा भी लूट लेंगे। Thank you दोस्तों।